प्रधान मंत्री मोधी जी ने दिल्ली के मुख्य मंत्री मेरे पती अर्विन केजिवाल जी को जेल में डाल दिया आपके भी चहेते मुख्य मंत्री हेमन सुरेंची को भी जेल में डाल दिया क्या सही किया उन्होंने? आज आप ही बताईए इनका क्या कसूर है? हेमन सुरिंजी का क्या कसूर है अदालत ने उन्हें गुनागार नहीं ठेराया कोई दोश थाबित नहीं हुआ फिर भी गुन्डा गर्दी से छल से कपट से उनको जेल में डाल दिया कहते हैं जाच चल रही है ये कैसी जाच है जहां आप बे गुनाओं को बिना दोश कोई दोश साबित हुए जेल में डाल दो ये ताना शाही है ऐसी ताना शाही बर्दाश करेंगे आप लो भगवान करें ऐसी ताना शाही किसी को ना देखने को मिले मेरे पती का क्या कसूर है यही कि उन्होंने दिली में सरकारी स्कूलों को अच्छा किया अच्छी सिक्षा दिलवाई अस्पताल बनवाई महला क्लीनिक बनवाई महला क्लीनिक की तो चर्चा दुनिया भर में है देश भक्ती कूट-कूट कर भरी है अरविंजी में उन्होंने जब IIT पास की उनके सभी दोस भाँ चले गए पढ़ने के लिए या नौकरी के लिए ये नहीं गए इन्हें तो जनसेवा करनी थी आपको एक बार बताती हूँ जो किसी को नहीं पता अभी तक हमारी जब शादी तया हुई तो अरविंजी का मेंसे एक ही सवाल था पूछने लगे कि मुझे समाद सेवा करनी है तुम्हें कोई प्रॉबलम तो नहीं होगी बताईए ऐसे शख्स को इन्होंने जेल में डाल दिया अरविंजी को आईरेस की नौकरी मिली अच्छे अच्छे लोगों को ऐसी नौकरी नहीं मिलती लेकिन उन्हें तो समाद सेवा का जुनून था नौकरी से छुट्टी लेकर गरीबों के लिए काम करने लगे दो हजाज़शे पस्ति में काम करने लगे ऐसे शख्स को इन्होंने जेल में डाल दिया दो हजार ग्यारा में अंदोलन हुआ आप सभी उस अंदोलन के बारे में जानते हैं दो बाल लंबा लंबा अंचन की आइनों ने तेरा तेरा चौदा चौदा दिनों का जन्ता के हक के लिए शूगर के मरीज हैं डॉक्टर्स ने मना किया ये नहीं माने और अपनी जान दाव पर लगा दी ऐसे शक्स है आर्विन केश जिवाल जी उसूलों के एकदम पके पहली बार जब दिली के मुख्य मंत्री बने तो उन-चास दिनों में ही हिस्तिफा दे दिया कोई चपरासी भी अपनी नौकरी नहीं छोड़ता अर्विन जी को सत्ता से कोई मोह नहीं है बस उन्हें तो देश की सेवा करनी है उनकों देश को नमबर वन बनाना है कहते हैं कि अगर पढ़े लिखे इमानदा लोग ही राजनीती में नहीं आएंगे तो देश आगे कैसे बढ़ेगा कई लोग बोलते हैं कि नहीं ये बहुत मुश्किल है जेल का ताला तूटेगा अर्विन केशबाल चूटेंगे हेमन सौरिन चूटेंगे कई लोगों ने कहा कि राजनीती बहुत गंदी चीज है वाकई बहुत गंदी चीज है देखिए अभी आरी उनके खाने पे कैमरा लगाया हुआ कैमरा एक-एक निवाले पे उनके नजर रखा रखी है कितनी शरम की बात है शुगर के मरीज है बारा साल से इंसुलिन ले रहे हैं पचास यूनिट हरोज लेते हैं लेकिन जेल में इंसुलिन नहीं देंगे मारना चाहते हैं ये लोग दिल्ली के मुख्य मंतरी को ये लोग अर्विन केश जिवाल जी की सोच को समझ ही नहीं सकते अर्विन जी का मानना है कि इस देश ने उनको बहुत अच्छी सिख्षा दी है